नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनीष कुमार सिंह और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं 4PM Maharashtra में। दोस्तों, महाराष्ट्र में इन दिनों महायुति के दिन ठीक नहीं चल रहे, या कहिए कि चारों तरफ से एक तरीके से घिरती चली जा रही है। दरअसल मामला है बदलापुर का। खबर आपने पढ़ी ली होगी, खबर आपने जान ली होगी। बदलापुर का जो वाकया हुआ उससे ज्यादा काफी ज्यादा आक्रोश है और आपको बता दें कि इस पर अब उद्धव ठाकरे जो है उन्होंने भी एक बयान दिया है और हालांकि उन्होंने कहा कि ये मामला ऐसा है कि इस पर बिल्कुल भी राजनीति नहीं होनी चाहिए, लेकिन साथ ही साथ उद्धव ठाकरे ने कहा कि जो आरोपी पकड़ा गया है, ऐसा सुनने में आया कि उससे BJP से कनेक्शन है और अगर ऐसा है तो क्या इस मामले में भी जिस तरीके से पुणे में निबंध लिखवाया गया था और वर्ली में जिस तरीके से जो इंसिडेंट हुआ था जिसमें मिहिर का नाम सामने आया था, वो भी जो है एकनाथ शिंदे की पार्टी से कनेक्शन उनका था, तो क्या इस मामले में भी वैसा ही कुछ होगा? तो ये बहुत सारी बातें जो है वो उद्धव ठाकरे ने ये कही है और लेकिन इन सब के साथ ये भी कहा कि ये बहुत ही संवेदनशील मामला है और फास्ट ट्रैक कोर्ट में जो है इन मामलों को ले जाकर जल्द से जल्द इसकी सुनवाई होनी चाहिए ताकि न्याय मिल सके लोगों को। उद्धव ठाकरे ने कहा कि जब दिल्ली में इंसिडेंट हुआ था तो उसके बाद सभी को ये लगा था कि इस पर जल्द से जल्द जो है वो फास्ट ट्रैक जो होगा उस पर सुनवाई होगी, जल्द से जल्द फैसला आएगा, लेकिन इसके बाद ये हादसे रुक नहीं रहे हैं और अब बदलापुर के इंसिडेंट पर भी उद्धव ठाकरे ने जो है एक तरीके से सरकार को घेरा है। कहा कि हम शक्ति बिल लाने वाले थे लेकिन उसको जो है वो अधर में अटक गया। सरकार लाडली बहन योजना पे खुद की पीठ थपथपा रही है, लेकिन उन्हें शक्ति बिल जो है वो लेकर के आना चाहिए और जो उनकी सरकार लाना चाह रही थी, और इसको जल्द से जल्द इस पर सुनवाई हो, इस पर विलंब ना हो और जो न्याय है वो लोगों को मिल सके, इस पर ध्यान दिया जाए। इस चीज को लेकर के अब उद्धव ठाकरे ने जो है वो निशाना साध दिया है। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि इस मसले पर राजनीति नहीं होनी चाहिए क्योंकि ये मामला बहुत ज्यादा संवेदनशील है। अब देखिए, इस मामले के बाद लगातार अब महायुति सरकार जो है वो घिरती चली जा रही है, लोगों में आक्रोश है और विपक्ष जो है वो सवाल पूछ रहा है। इन सब के बीच और एक झटका जो लगा है वो है BJP को। एक रिपोर्ट आई है कि पिंपरी चिंचवाड़ के BJP के एक बड़े नेता हैं रवि लांडगे, उन्होंने BJP का साथ छोड़ दिया है और वो BJP का साथ छोड़कर अब उद्धव ठाकरे की पार्टी की जो शिवसेना है यूबीटी, उसके साथ जा रहे हैं।
आपको बता दें कि जो रवि लांडगे हैं वो काफ़ी जो है वो राजनीति से उनका गहरा रिश्ता रहा है। उनके पिताजी भी जो है वो राजनीति में रहे हैं और फिर पिंपरी चिंचवाड़ में जो है काफ़ी युवा नेता के तौर पर वो माने जाते हैं और BJP से काफ़ी सालों से जो है वो जुड़े रहे हैं, BJP के नेता के रूप में वहाँ काम करते रहे हैं। लेकिन अब उन्होंने भी जो है वो साथ छोड़ दिया है और अब शिवसेना जो यूबीटी पक्ष है, उद्धव ठाकरे, उनके साथ हाथ मिलाने जा रहे हैं। ये एक बहुत बड़ा झटका BJP के लिए माना जा रहा है। अब देखिए, जो रवि लांडगे, उन्होंने कहा है कि ये BJP छोड़कर शिवसेना में इसलिए जा रहे हैं क्योंकि जो बाला साहब के विचार है, उन्होंने जिक्र किया है कि जो बाला साहब ठाकरे हैं उनके जो विचार थे वो काफी हैं किसी के लिए भी काम करने के लिए, और जो शिव सैनिक है, जो शिवसेना है, वो उस पर तत्पर रहते हैं, उस पर काम कर रहे हैं और इन्हीं सब के लिए वो भी जो है अब पार्टी के साथ आए हैं। रवि लांडगे ने कहा कि जब उद्धव ठाकरे की पार्टी दो हिस्सों में बटी थी तो सभी को लगा था कि यह पार्टी कमजोर हो गई है, लेकिन जिस तरीके से लोकसभा चुनाव में जिस तरह से उन्हें लोगों ने सपोर्ट किया, उन्हें वोट मिले, उससे फिर से साबित हो गया कि महाराष्ट्र की जनता अभी भी उद्धव ठाकरे यूबीटी की जो शिवसेना उनके साथ में खड़ी दिखाई दे रही है। आखिर ये रवि लांडगे कौन है, इनके बारे में मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में बताता हूं। जो रवि लांडगे हैं ये बहुत ही समय से पिंपरी चिंचवाड़ जो जगह है वहां पर राजनीति करते रहे हैं। और आपको बता दें कि रवि लांडगे पिंपरी चिंचवाड़ शहर में BJP के पूर्व शहर अध्यक्ष और स्वर्गीय अंकुश राव लांडगे के भतीजे और नगर निगम के पूर्व विपक्षी नेता स्वर्गीय बाबा साहब लांडगे के बेटे हैं और वे आज उद्धव ठाकरे की जो है मौजूदगी में जो है वो शामिल होने जा रहे हैं। आपको बता दें कि पिंपरी चिंचवाड़ में BJP के पूर्व, मैं आपको बता दूं, शहर अध्यक्ष स्वर्गीय अंकुश राव लांडगे ने BJP का झंडा जो है हमेशा से बुलंद किया और BJP से दो बार पार्षद निर्वाचित हुए थे। रवि लांडगे परिवार के राजनीतिक उत्तराधिकारी के रूप में उभरे और 2017 के नगर पालिका चुनाव में रवि लांडगे को निर्विरोध BJP नगर सेवक चुन लिया गया था। और रवि लांडगे को उनके परिवार पिंपरी चिंचवाड़ की राजनीति में सबसे पुराना BJP के वफादारों में से एक माना जाता है। अब सोचिए, जो सबसे पुराने BJP वफादार हैं वो भी अब उनका साथ छोड़ करके वो अब दूसरी पार्टियों में जा रहे हैं। और उसी का एक उदाहरण मैंने आपको बताया कि यूबीटी उद्धव ठाकरे की जो शिवसेना है अब उनका दामन ये थामने जा रहा है। अब इससे पिंपरी चिंचवाड़ में जो है BJP को भारी नुकसान देखने को मिलेगा क्योंकि उनके एक युवा नेता जो है उनका साथ छोड़ करके जा चुके हैं। अब ऐसे में देखना होगा कि वैसे भी महाराष्ट्र के जो ग्रामीण इलाके हैं, जो गांव कस्बे हैं, वहां पर BJP धीरे धीरे अपनी पकड़ खो रही है और साथ ही साथ यही सब देखते हुए eknathshinde और ajitpawar ये कोशिश कर रहे हैं कि ग्रिप छूटे ना, ये पकड़ छूटे ना, और इसीलिए लाडली बहन योजना को लेकर के वो तमाम ग्रामीणों में जो ग्रामीण हैं, जो औरतें हैं, उन तक पहुंच रहे हैं और उन्हें इसके फायदे गिना रहे हैं। लेकिन इन सब चीज का फायदा कितना होगा इसका अंदाजा बिल्कुल किसी को नहीं है। और हालांकि होगा भी कि नहीं, ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि जिस तरीके से महाराष्ट्र की जनता में आक्रोश देखने को मिल रहा है, अब चाहे बदलापुर की घटना हो या उससे पहले 2-3 मुद्दे मैंने जो आपको बताए, चाहे वो किसानों का मामला हो, चाहे वो आरक्षण का मामला, आप देखिए कि सब तरफ से जो है वो एक तरीके से महायुति जो है वो घिरती चली जा रही है और कोई भी नेता स्पष्ट रूप से इस पर बात करने को तैयार नहीं है। और अभी हाल ही में मैंने एक रिपोर्ट पढ़ी जहां पर देवेंद्र फडणवीस जो है, जिस तरीके से जारांगे लगातार बयान दे रहे थे देवेंद्र फडणवीस पर कि वो रोड़ा अटका रहे हैं। देवेंद्र फडणवीस ने कहीं, मैंने रिपोर्ट में पढ़ी, कहा है कि अगर मैं ऐसा कर रहा हूं तो eknathshinde मुझसे इस्तीफा ले सकते हैं, कुछ इस तरह की रिपोर्ट भी सामने आई थी। तो ये भी एक बहुत बड़ा बात है जो आमने सामने सीधी लड़ाई जो है वो दिखाई दे रही है महाराष्ट्र की राजनीति में। और सभी को ये पता है कि जिस तरीके से महाराष्ट्र की राजनीति में हवा जो है वो महायुति के अपोजिट बह रही है, अगर ऐसा ही कुछ महीने और रहा तो विधानसभा चुनाव में महायुति के लिए राह जो है वो जीत की बिल्कुल मुश्किल है। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल है। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही, फिर लौटेंगे तो बात करेंगे महाराष्ट्र से किसी बड़ी खबर पर। तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए, नमस्कार।